Hello everyone, today we are going to discuss one more numerical of irrigation engineering. In this numerical हमें फाइंड करनी है field capacity. हमें कुछ डाटा दे रखा है अबाउट our land and उसमें किस टाइप से पानी वगैरह हमने दिया है एंड हमें field capacity निकालनी कि उस लैंड की field capacity क्या होगी। फर्स्ट ऑफ ऑल थोड़ी सी थ्योरी हम लास्ट न्यूमेरिकल्स में देख चुके हैं कि हमारा जो वाटर होता है वो तीन टाइप का होता है, gravity water, capillary water and hygroscopic water. And हमारी सॉइल में अगर सिर्फ हाइग्रोस्कोपिक वाटर है तो उसको हम विल्टिंग पॉइंट कहेंगे, फाइव से डिनोट करते हैं। अगर hygroscopic water and capillary water दोनों हैं तो उसको field capacity कहते थे। अच्छा, हाइग्रोस्कोपिक वाटर को हमारे प्लांट्स यूज़ नहीं कर सकते, कैपिलरी वाटर को हमारे प्लांट्स यूज़ कर सकते हैं। Now field capacity की जो डेफिनेशन हमने दी थी वो क्या होती है, F C equal to ratio of weight of water retained in a unit area. ये एक मान लो यूनिट एरिया की सॉइल है, ठीक है, इसमें कितना पानी है उसका weight upon weight of soil of unit area. जो यूनिट एरिया है उसकी सॉइल का वजन मीन्स उसमें पानी नहीं होगा उस टाइप का, ठीक है। Now wait को हमें पता है, वेट को हम गामा इंटू वॉल्यूम लिख सकते हैं, तो हमने ये वाटर के लिए लिख दिया, ये हमारी जो ड्राई सॉइल है उसके लिए लिख दिया। Now we को हम तोड़ सकते हैं एरिया एंड इंटू डेप्थ में, तो हमने उसको तोड़ लिया, दोनों को तोड़ लिया, वाटर के लिए भी एंड सॉइल के लिए भी। Then हमने जो एरिया ली थी वो यूनिट एरिया ली थी, तो यूनिट एरिया ली थी इसलिए एरिया की जगह हम वन वन पुट करते हैं, we get this one. Means जो हमारी field capacity होती है उसका फॉर्मूला हमें ये मिलता है। field capacity में हम कुछ इस टाइप से मानते हैं कि लाइक ये हमारी एरिया थी जिसमें हमारी सॉइल एंड वाटर दोनों थे, वाटर हमने अलग कर लिया तो वाटर तो कम होगा, सॉइल ज़्यादा होगी, तो इस टाइप से अलग कर लिया हमने। यहाँ पे सिर्फ सॉइल सॉइल है, ये सिर्फ वाटर वाटर है, तो वाटर की डेप्थ डी डब्ल्यू एरिया दोनों का यूनिट होगा, ठीक है, एंड इसकी जो डेप्थ है वो डी एस है। इस टाइप से हमने इनको रखा है, यहाँ पे पुट किया है। Now comes to our question. Our question is find the field capacity of a soil for the following data. एक सॉइल की field capacity फाइंड करनी है जिसमें हमें दे रखा है रूट जोन डेप्थ जो होगी वो टू मीटर होगी, मीन्स जो हमारी डी एस है वो टू मीटर दे रखी है। एग्जिस्टिंग वाटर कंटेंट कि मतलब उसमें पहले से कितना वाटर कंटेंट है वो फाइव परसेंट है, तो जो पहले से है उसको हम क्या विल्टिंग पॉइंट मानेंगे, हम ये मानेंगे कि वो हाइग्रोस्कोपिक वाटर वो हमारे प्लांट्स यूज़ नहीं कर सकते, तभी तो हमें इरिगेशन की ज़रूरत पड़ी, तो ये हमारा फाइव दे रखा है। Dry density of soil gamma D दे रखी है fifteen kilonewton per metre cube. Water apply to the soil, हमने अपनी सॉइल में कितना पानी अप्लाई किया उसकी वॉल्यूम दे रखी है five hundred metre cube. Water loss due to evaporation और डीप पर्कुलेशन, अब हमारा वाटर लॉस क्या हो रहा है, या तो इवापोरेशन से लॉस हो रहा होगा या तो डीप पर्कुलेशन से, यानी पानी अंदर चला जाता होगा ज़्यादा अंदर जो हमारे प्लांट्स नहीं यूज़ कर पाए, वो टेन परसेंट है। एंड जो हमारी एरिया ऑफ प्लॉट, जो हमारा प्लॉट है उसकी एरिया कितनी है, हंड्रेड स्क्वायर मीटर। हमने थ्योरी में देखा था कि field capacity के लिए हमें क्या चाहिए होता है, वेट ऑफ वाटर चाहिए होता है एंड वेट ऑफ सॉइल। तो हमारी इसमें जो हमारा जो टारगेट रहेगा वो ये रहेगा कि हम वेट ऑफ वाटर निकाल लें एंड वेट ऑफ सॉइल निकाल लें। Now let's solve a question. हमें गिवन है टोटल वाटर अप्लाइड जो हुआ है वो इतना हुआ है, ये हमें दे रखा है। तो लॉस ऑफ वाटर दे रखा है टेन परसेंट, तो जो पानी हमारे सॉइल में रहेगा वो क्या होगा, hundred minus ten means ninety होगा जो हम यूज़ कर रहे होंगे रियल में, बाकी तो लॉस हो गया टेन परसेंट, तो नाइन्टी परसेंट रियल का वाटर होगा। नाउ अब नाइन्टी परसेंट है तो हम इसका फाइव हंड्रेड का नाइन्टी परसेंट निकाल लेते हैं, एक्चुअल वॉल्यूम हमें मिल जाएगी जो कि फोर फिफ्टी मीटर क्यूब मिलेगी। field capacity कैपेसिटी के लिए हमें वेट चाहिए होता है वाटर का, तो वेट अगर हमें वॉल्यूम दे रखी है तो वेट निकालना बहुत ईजी होता है, गामा इंटू वॉल्यूम। गामा जो वाटर का होता है that is nine point eight one होता है, इसको हम जो हमारी पानी है जो भी वाटर है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमें ये मिल गया वाटर का वेट जो हमने अप्लाई किया है। अब वाटर हमें मिल गया, देन field capacity में क्या नीचे क्या होता है, वेट ऑफ सॉइल, तो सॉइल का वेट निकालने की कोशिश करते हैं। हमें जो सॉइल का एरिया दे रखा है एंड डेप्थ हमें दे रखी है डी एस, तो एरिया एंड डेप्थ से हम इसकी वॉल्यूम निकाल लेंगे जो कि इतनी आएगी। अब वॉल्यूम आ गई है सॉइल की, तो हम वहाँ से वेट निकाल लेंगे सॉइल का। सॉइल का वेट के लिए क्या होगा, गामा इंटू वॉल्यूम, गामा ये सॉइल वाला होगा एंड वॉल्यूम ऑफ सॉइल, ठीक है। So we get this one. तो ये हमारी सॉइल का वजन था। अब जब हमने सॉइल में पानी मिला दिया तो फाइनल वजन इतना हो गया, सॉइल का वेट इतना हो गया। नाउ हम परसेंटेज ऑफ वाटर ऐड निकालेंगे कि हमने पानी कितना मिलाया। तो उसका तो बचपन में हमने फार्मूला पढ़ा था, किसी का परसेंटेज निकालने का तरीका क्या होता था, final minus initial upon initial. तो फाइनल कितना वेट हो गया इतना माइनस इनिशियल, ये जो था पहले सॉइल का वेट था अपॉन इनिशियल, तो हमें मिलेगा इतना परसेंटेज हमने पानी उसमें ऐड किया, हमने अपनी सॉइल में इतना परसेंटेज पानी ऐड किया। नाउ न्यू वाटर कंटेंट या एफ सी इसको बोलेंगे। field capacity क्या होती है, field capacity क्या होती है, hygroscopic water plus capillary water. तो हाइग्रोस्कोपिक फाइव, फाइव हमें पहले ही दे रखा था पाँच परसेंट, और कैपिलरी वाटर जो अब हमारे प्लांट्स यूज़ करेंगे वो हमने अभी निकाला है fourteen point seven one five. ये पानी, ये पहले से पानी था, ये कैपिलरी वाला पानी, तो टोटल कितना हो जाएगा इतना, यही हमारी field capacity हो जाएगी। field capacity यही होता है hygroscopic water and capillary water. देखिए इसमें ग्रेविटी वाटर नहीं आया क्योंकि ग्रेविटी वाटर डीप पर्कुलेशन से जो ग्रेविटी वाटर था वो अंदर की तरफ चला गया, लॉस हो चुका है, इसलिए यहाँ पे field capacity आएगा ना कि सेचुरेशन वाली लेवल आएगा। सो, अगर हमें कुछ डाटा दे रखा है तो उससे field capacity निकालना ईजी है। पहले तो फाइव तो हमें पहले से ही पता था, एंड हमें और पानी जो ऐड हुआ है वो निकालना है जो कि कैपिलरी के फॉर्म में होगा ना ग्रेविटी वाला नहीं होगा, ग्रेविटी वाला तो पहले लॉस हो चुका। तो हमने क्या किया, पहले हमने वाटर जो वॉल्यूम दे रखी थी उससे पहले लॉस निकाल दिया, फिर वॉल्यूम से हमने वेट निकाल लिया, सेम हमने उसका जो सॉइल का वेट था वो निकाल लिया, फिर परसेंटेज निकाल लिया कि वाटर कितना एडेड ऐड हुआ है, एंड देन उसकी हेल्प से हमने ईजिली field capacity फाइंड कर ली। Thank you.